हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका stock bull crypto king channel में। आज हम बात करेंगे एक ऐसे स्टॉक की जो कि दोस्तों ऑटोमोबाइल में इन्वेस्ट करता है। इस कंपनी की काफ़ी ज़्यादा ईवी बसेस भी आ चुकी हैं और इसने अशोक लीलैंड और टाटा मोटर्स को टक्कर पूरी तरीके से दे रखी है। ये शेयर काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, इन्वेस्टमेंट के बहुत ज़्यादा लायक है और किसी भी इन्वेस्टर ने अगर इसमें पिछले पाँच साल पहले इन्वेस्ट किया होगा तो आज उनके वो रुपये पाँच गुने हो गए हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर किसी ने उसमें एक लाख रुपए लगाए होंगे तो आज वो उनके छः लाख रुपए बन गए हैं, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है। कंपनी फंडामेंटल फाइनेंशियल काफ़ी ज़्यादा ग्रोथ करती आ रखी है। 2021 की और 2022 की सेल्स में भी अगर चेंजमेंट देखें तो काफ़ी ज़्यादा हमको देखने को मिला है। तो आज हम इसी कंपनी का पूरा Analysation करने वाले हैं। क्या अब कंपनी में हमको आगे भी तेज़ी देखने को मिलेगी और कैसे कंपनी के फंडामेंटल्स है सब आज आपको मैं बताने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहने वाली है, इसलिए दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। साथ ही हमारे stock bull crypto king channel को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी ऑल पर सेट कर देना। और हाँ दोस्तों, अगर आप किसी भी शेयर का फुल Analysation वीडियो चाहते हो तो आप मुझे Comment Section में बता देना, मैं आपको वीडियो बनाकर दे दूंगा। इस शेयर का करंट प्राइस पाँच सौ चालीस रुपये का चला हुआ है। अगर फाइव डे की रिटर्न्स की बात करें तो इसमें तीन पॉइंट इकसठ परसेंट की हमको गिरावट देखने को मिली है। वन मंथ की दोस्तों बात करें तो अठारह पॉइंट पैंतालीस परसेंट गिरावट हमको इस शेयर में देखने को मिली है और सिक्स मंथ की बात करें तो अच्छा खासा बत्तीस परसेंट तक की गिरावट हमको देखने को मिल गई है। अब दोस्तों आप अंदाज़ा लगा सकते हो सिक्स मंथ और वन मंथ में लगातार इतनी ज़्यादा गिरावट देखने के बाद भी ये शेयर पिछले एक साल में MultiBagger Stock बन चुका है। इसने पिछले एक साल में एक सौ सतासी परसेंट तक की रिटर्न दे दी है और जो कि दोस्तों अब ये बत्तीस परसेंट भी गिर चुका है। अगर वो नहीं गिरता तो आज इस शेयर में दो सौ बीस परसेंट तक की रिटर्न होती। अगर बात करें इसके पाँच साल की रिटर्न्स की तो पाँच सौ इक्यावन परसेंट तक बढ़ चुका है। यानी अगर किसी ने एक लाख रुपए अगर इस शेयर में पिछले पाँच साल पहले लगाए होते तो आज वो उनके साढ़े छः लाख रुपए बन गए होंगे, जो कि दोस्तों काफ़ी अच्छी रिटर्न शेयर ने दे दी। यही होता है दोस्तों पावर ऑफ इन्वेस्टिंग का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल। बात करें इसकी मैक्सिमम रिटर्न्स की तो अठारह सौ छियानवे परसेंट तक ये बढ़ चुका है। और दोस्तों अगर इसकी बात करें लॉन्चिंग डेट की, एक तरीके से कह सकते हैं जिससे इसका आईपीओ आया था तो बाईस मार्च दो हज़ार दो को आया था, तब ये शेयर सत्ताईस रुपये पर ट्रेड कर रहा था और आज ये शेयर पाँच सौ चालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। और हाँ दोस्तों, जो मोस्टली जो इसमें शेयर में इंक्रीमेंट हमको देखने को मिली है वो पिछले पाँच साल में ही देखने को मिली है। और टोटली इसके रिटर्न्स की बात करूँ और अगर सेल्स की भी बात करूँ, रिजल्ट्स की बात करूँ तो उसमें पाँच साल में ही सबसे ज़्यादा तेज़ी हमको देखने को मिल गई है। दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ olectra greentech लिमिटेड के बारे में। ये कंपनी ऑटोमोबाइल सेक्टर की एक कंपनी है जिसने टाटा मोटर्स, अशोक लीलैंड जैसी कंपनियों को टक्कर दे रखी है और बाकी जितनी भी ऑटोमोबाइल्स कंपनी है उनको तो इसने पीछे ही छोड़ दिया है। कंपनी का काम है बसेस को बनाने का, जो कि दोस्तों ईवी की ये कंपनी बसेस बनाती है। अगर बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की तो कंपनी का जो मार्केट कैप है वो चौवालीस सौ छप्पन करोड़ रुपए का है। इसकी रिटर्न इक्विटी की बात करें तो चार पॉइंट सतासी परसेंट की चली हुई है, जो कि दोस्तों मेरे हिसाब से ये थोड़ा बहुत डीमेरिट यहाँ हमको दिखाई दे सकता है। फर्स्ट नेगेटिव पॉइंट हम इस शेयर का कह सकते हैं।
अगर इसके फिफ्टी टू वीक्स की हाई की बात करें तो नौ सौ इकतालीस रुपये तक का जा चुका है और जो लो है एक सौ छियासठ रुपये का है और करंट पाँच सौ तैंतालीस का चल रहा है, यानी अभी हमको इस शेयर में चार सौ रुपये पर शेयर के हिसाब से इसी साल के अंदर तेजी देखने को मिल जाएगी। जिस तरीके से अगर अप्रोक्सीमेटली लगाएं तो अगर अस्सी से नब्बे परसेंट तक रिटर्न देखने के चांसेस अभी पूरे पूरे शेयर में हैं। कंपनी का पॉजिटिव और नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो, company almost debt free, company is expected to give quarter, company has a deliver good profit growth जो कि चौंतीस पॉइंट बयालीस परसेंट से बढ़ चुके पिछले पाँच साल में। इसका दोस्तों मैंने आपको पहले ही बता दिया था, कंपनी के सेल्स में काफ़ी ज़्यादा इंक्रीमेंट हमको देखने को मिला है। कंपनी का अगर नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो stock is trading at five point seven three time its book value, promoters holding at decrease over last one point six zero percent. अब दोस्तों प्रमोटर्स की होल्डिंग्स का गिरना भी एक थोड़े बहुत मैं कह सकता हूँ, इसमें जब पब्लिक इन्वेस्टर्स बढ़ते चले जाएंगे तो धीरे धीरे प्रमोटर्स की होल्डिंग का भी कम होता रहेगा। तो दोस्तों नॉर्मल सी बात है, यानी जब पब्लिक इन्वेस्टर यानी लोकल इन्वेस्टर्स इस शेयर में इन्वेस्ट करेंगे तो प्रमोटर्स की होल्डिंग गिर जाएगी। Company has a low return equity जो कि one point nine seven percent तक की जा चुके पिछले तीन साल में, फिलहाल कभी साढ़े चार परसेंट की चली हुई है। कंपनी हैज़ अ हाई डेटर जो कि दो सौ चौबीस पॉइंट तिरानवे डेज है। दोस्तों ये डेटर्स कवरेज रेशियो है। कंपनी के अगर पीयर कंपैरिजन की बात करें तो सबसे बड़ा जो मेरिट पॉइंट है वो इसका यही है, कंपनी सेक्टर ऑटोमोबाइल है और कंपनी का अगर बात करें तो फर्स्ट नंबर ऑटोमोबाइल पर टाटा मोटर्स ही चल रही है, सेकंड पर अशोक लीलैंड और थर्ड पर टाटा मोटर्स दी गया जो कि दोस्तों सेम ही सेक्टर की ये कंपनी है। अगर फोर्थ पर बात करें तो olectra greentech, जैसा कि मैंने आपको बोला था इस कंपनी ने उन तीनों कम, दोनों कंपनियों को टक्कर दे रखी है और थर्ड नंबर पर ये olectra greentech चली हुई है। बाकी अगर जिन कंपनी की बात करें जिसने ओलेक्ट्रा कंपनी ने जिनको पीछे छोड़ दिया तो वो फोर्स मोटर्स हैं, एस एम एल आई ऐसी ऐसी कंपनीज को इसने पीछे ऑलरेडी छोड़ दिया है। कंपनी के अगर दोस्तों नंबर्स की बात करें क्वार्टर रिजल्ट्स की, तो सेल्स में अगर हम दो हज़ार बीस मार्च में देखें तो सत्तर करोड़ रुपए की सेल हुई थी और अगर बात करें आज की सेल की यानी दो हज़ार बाईस के मार्च यानी क्यू फोर की सेल्स की तो दो सौ इकहत्तर करोड़ रुपए की आई है। एक तरीके से कह सकते हैं दो सौ करोड़ रुपए का इंक्रीमेंट हुआ है पिछले दो साल में। अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हो अब कंपनी का जो उस टाइम पर आया था माइनस फाइव करोड़ रुपीज़ का, जो कि नेट लॉस हम कह सकते हैं, और आज दो सौ अट्ठारह करोड़ रुपए का प्रॉफिट आया है। कंपनी के अगर दोस्तों ई पी एस की बात करें तो अर्निंग पर शेयर आज दो पॉइंट सोलह की है, उस टाइम पे काफ़ी ज़्यादा नेगेटिव में चल रही थी, लेकिन अब कंपनी ने एक अर्निंग पर शेयर यानी एक तरीके से कहता है डिविडेंड भी प्रोवाइड करने का काम कर सकती है आगे जाके ये कंपनी। अगर कंपनी के ईयरली बेसिस के हिसाब से बात करें तो सेल में इंक्रीमेंट डबल हो चुका है। अगर बात करें दो हज़ार इक्कीस की सेल की दो सौ इक्यासी करोड़ रुपए की रही थी और आज पाँच सौ तिरानवे करोड़ रुपए की रही है। एक तरीके से कह सकते हैं हंड्रेड परसेंट अप हो चुका है सेल में पिछले एक साल से और अब की सेल में। बहुत अच्छी बात है दोस्तों। धीरे धीरे आपको पता ही है ईवी मार्केट इन्वेस्टमेंट की ज़्यादा बढ़ती हो जा रही है, ज़्यादा क्रेज ईवी का चला हुआ है, जिसके वजह से दोस्तों इस शेयर में इन्वेस्टमेंट के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं और आप अभी शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हो क्योंकि दोस्तों फिलहाल शेयर प्राइस भी काफ़ी ज़्यादा लो पर चला हुआ है। अगर कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें तो दो हज़ार इक्कीस में आठ करोड़ रुपए का आया था और आज पैंतीस करोड़ रुपए का आया है।
कंपनी के अगर बैलेंस शीट की बात करें तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कंपनी बोरिंग्स इसकी एकदम डेट फ्री कंपनी है, जो कि इसका जो करंट बोरिंग चली हुई है सड़सठ करोड़ रुपए की चली हुई है और उसके बदले में रिजर्व्स की बात करें तो सात सौ चौवालीस करोड़ रुपए के इसके पास रिजर्व्स रखे हुए हैं। अगर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो प्रमोटर्स की हिस्सेदारी इसमें गिरी थी, करंट में पचास परसेंट की चली हुई है। अगर दोस्तों बात करें फॉरेन इन्वेस्टर्स की हिस्सेदारी की तो इसमें आठ पॉइंट पचहत्तर परसेंट की फॉरेन इन्वेस्टर्स की हिस्सेदारी हो जाती है। डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स की बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो चार परसेंट की। अब दोस्तों आप देख सकते हो कितना ज़्यादा चेंज है डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स में और फॉरेन इन्वेस्टर्स में। और सबसे प्लस जब सबसे बड़ा जो प्लस पॉइंट है वो यही है, क्योंकि दोस्तों इसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स काफ़ी ज़्यादा है। अगर कभी भी शेयर मार्केट में किसी भी शेयर में फॉरेन इन्वेस्टर्स ज़्यादा होते हैं तो इसका मतलब उस शेयर के लॉन्ग टर्म के रिटर्न देने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर दोस्तों पब्लिक इन्वेस्टर्स की बात करें तो इकतालीस पॉइंट बीस परसेंट की हिस्सेदारी उन्होंने ले रखी है। कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, पीयर कंपेरिजन भी हमने देख लिया, फाइनेंशियल फंडामेंटल सब हम कंपनी के देख चुके हैं। रिटर्न्स भी दोस्तों कंपनी की काफ़ी ज़्यादा रही हैं और अभी इस समय मौके के जो तलाश है वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, इसलिए आप इस शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हो और आप इन्वेस्ट करो तो बेधड़क करो, कोई दिक्कत नहीं है दोस्तों, हंड्रेड वन परसेंट आपको रिटर्न ये कंपनी देकर ही रहेगी। चलिए दोस्तों इसके साथ वीडियो को एंड करेंगे। अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना।